हेलो दोस्तों, welcome to Advut Rajneeti। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं railway प्राइवेटाइजेशन के बारे में। 2014 के बाद से indian गवर्नमेंट ने कई लॉस मेकिंग गवर्नमेंट कंपनीज जैसे bpcl, air india एटसेट्रा को प्राइवेट करने का फैसला किया है और air india के केस में indian गवर्नमेंट को कामयाबी भी मिली है। Indian Railway का प्राइवेटाइजेशन देश में बड़ी चर्चा का विषय बना हुआ है। कई लोग प्राइवेटाइजेशन को सपोर्ट करते हैं तो कई लोग इसका विरोध। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि प्राइवेटाइजेशन क्या है और Indian Railway को प्राइवेटाइज करने के क्या एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस है। आपसे रिक्वेस्ट है कि सही जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों, सबसे पहले ये समझते हैं कि प्राइवेटाइजेशन एक्चुअल में है क्या। प्राइवेटाइजेशन का सिंपल सा meaning है कि अगर गवर्नमेंट किसी भी प्रॉपर्टी या फिर कंपनी को private sector को दे देती है तो उसे प्राइवेटाइजेशन कहते हैं। जनरली गवर्नमेंट प्राइवेटाइजेशन तब करती है जब कोई गवर्नमेंट कंपनी काफी घाटे में होती है, जैसा कि हमने air india के केस में देखा था, या फिर किसी सेक्टर के डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा फंड्स की आवश्यकता होती है। अब दोस्तों Indian Railway की प्रेजेंट कंडीशन को समझते हैं। तो दोस्तों Indian Railway फिलहाल indian गवर्नमेंट ओन करती है और Indian Railway वर्ल्ड का चौथा सबसे बड़ा नेटवर्क है। Indian railway नेटवर्क अड़सठ हजार किलोमीटर तक फैला हुआ है। Indian Railway के पास 12,729 train है। वहीं 2.25 करोड़ passengers daily Indian railway से ट्रेवल करते हैं, जो कि वर्ल्ड की 77 कंट्रीज की पॉपुलेशन से भी ज्यादा है। Indian Railway को 71% तक इलेक्ट्रीफाई किया जा चुका है, जो कि कुछ 46,000 किलोमीटर के आसपास है। Indian Railway का मेन इनकम सोर्स मालगाड़ी है और Indian Railway साल भर में 1.2 बिलियन टन माल ढोती है। Indian Railway में 12 लाख एम्प्लॉइज है। तो दोस्तों indian गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग 2030 तक उन्हें 50 लाख करोड़ रुपीस railway के डेवलपमेंट में लगेंगे। ये फंड Indian Railway 400 स्टेशंस के रीडेवलपमेंट, पैसेंजर्स अम्यूनिटीज जैसे पानी, वाईफाई और railway ट्रैक बनाने के लिए जमीन खरीदने आदि में यूज करेगा। अब इतना सारा पैसा indian गवर्नमेंट railway में नहीं लगा सकती, तो Government of India ने railway प्राइवेटाइजेशन का प्लान बनाया है, जिससे private sector को railway में लाकर गवर्नमेंट रेलवे के लिए फंड इकट्ठा कर सके। शुरू में Indian Railway की 151 train प्राइवेटाइज की जाएगी, जो कि कुल train का 2% भी नहीं है। ये train india के 109 सबसे बिजी रूट्स पर चलेगी और इनकी वैलिडिटी 35 साल तक रहेगी। train को चलाने वाला स्टाफ Indian Railway का ही रहेगा और कंपनीज को एनर्जी चार्जेस, हॉलेज चार्जेस और अपने रेवेन्यू का कुछ हिस्सा railway के साथ शेयर करना होगा। प्राइवेट कंपनीज का सिलेक्शन 2 स्टेप प्रोसेस से होगा। पहले रिक्वेस्ट फॉर क्वालिफिकेशन से इंटरेस्टेड कंपनीज को सिलेक्ट किया जाएगा, फिर रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल से कंपनीज के प्रपोजल सबमिट किए जाएंगे। इस पूरी प्रोसेस को कंप्लीट होने में 6 मंथ्स लगेंगे।
Indian railway के प्राइवेटाइजेशन से indian गवर्नमेंट को 30,000 करोड़ रुपए मिल सकते हैं। वहीं railway प्राइवेटाइजेशन के बाद भी किसी भी प्लान या चेंज का आखिरी फैसला indian गवर्नमेंट ही करेगी। रेलवेज के प्राइवेटाइजेशन से train के इंफ्रास्ट्रक्चर में तो सुधार आएगा ही, साथ ही हम indian ट्रेन्स को समय पर भी दौड़ता हुआ देख सकेंगे। वहीं प्राइवेटाइजेशन की वजह से railway में बेटर टेक्नोलॉजी यूज होगी, जिससे बारिश जैसे मौसम में भी train अपनी सर्विसेज सुचारू रूप से चालू रख सकेगा। train की सिक्योरिटी भी इम्प्रूव होगी और स्टेशन पे मॉनिटरिंग भी बेटर होगी। प्राइवेट कंपनीज के आ जाने से एक ही रूट के लिए passengers के पास अलग-अलग और बेटर ऑप्शंस होंगे। प्राइवेट कंपनीज अपनी सर्विस इंप्रूव करेगी, जिससे कई सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा। फिलहाल Indian Railway india के हर कोने में train चलाता है, बट प्राइवेट कंपनीज के आ जाने से हो सकता है कि उन रूट्स को नेग्लेक्ट किया जाए जहां पर कंपनीज को लॉस हो रहा है, जिससे आम आदमी को काफी दिक्कत हो सकती है। शुरू में तो सभी प्राइवेट कंपनीज किराया कम रखेगी, बट जैसे ही लोग इन ट्रेन पर डिपेंडेंट होंगे, ये कंपनीज प्राइस हाइक करेंगी, जिससे लोअर क्लास लोगों की परेशानी आ सकती है। प्राइवेटाइजेशन के बावजूद लास्ट डिसीजन indian गवर्नमेंट का होगा। इससे कई बार कंपनीज और गवर्नमेंट के बीच कॉन्फ्लिक्ट भी पैदा हो सकता है। Indian Railway बहुत बड़ा railway नेटवर्क है और प्राइवेट कंपनीज को अपनी ट्रेन को ऑपरेट करने के लिए कई कॉम्प्लेक्सिटीज का सामना करना पड़ेगा। UK, japan, canada, sweden, australia, New Zealand आदि कंट्रीज में train या तो फुल्ली प्राइवेटाइज्ड है या फिर सेमी प्राइवेटाइज्ड। दुनिया में railway प्राइवेटाइजेशन को लेकर मिले जुले रिएक्शंस है। फॉर एग्जांपल यूके में जहां railway प्राइवेटाइजेशन फेलियर की तरह देखा जाता है, तो वहीं japan में railway प्राइवेटाइजेशन के आइडिया को काफी सक्सेस मिली। सो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। आप प्राइवेटाइजेशन के बारे में क्या सोचते हैं, प्लीज कमेंट करके बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।